हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepa और स्वागत है आपका अपने channel simply my home garden में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने गार्डन का एक छोटा सा ओवरव्यू दिखाने जा रही हूं। तो शुरुआत करते हैं आइस फ्लावर के इन सुंदर से फूलों के साथ। देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे लग रहे हैं ये फूल। थोड़े दिन पहले ये फूल काफ़ी अच्छे से खिल रहे थे, लेकिन अब जैसे ही गर्मी बढ़ रही है तो इसमें स्पेंट फ्लावर्स आपको ज़्यादा दिखाई दे रहे होंगे। और ये देखिए, मैंने कुछ बैम्बू प्लांटर में भी लगाए थे, इनको मुझे हैंग करना था, लेकिन ये समय ना मिलने की वजह से मैं हैंग नहीं कर पाई। और ये इनके साथ में देखिए फ्रेंड्स, रेड कलर के पिटूनिया की बास्केट, कितने सुंदर इसमें फूल खिले हुए हैं। ये देखिए, इसमें जो सूखे फूल हैं इनको मैं हटा रही हूँ। ये इसलिए ज़रूरी होते हैं कि इससे इनको हटाने से नई नई कलियाँ बनती है और हमारा पौधा जो है काफ़ी लंबे टाइम तक फ्लावरिंग करता रहता है। तो आपको भी अगर अपने पौधे में लंबे समय तक फूल लेने हैं तो आप भी ऐसे इन सूखे फूलों को हटाते रहें। पिटूनिया फ्रेंड्स सर्दियों में लगाए जाने वाला सबसे खूबसूरत फूल है, तो आप भी अगले साल इसको आप भी अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। और ये है जेरेनियम, ये वाइट और रेड कलर के इसमें फूल खिले हैं। देखिए इसमें भी कुछ सूखे फूल हैं, इसमें स्टिक में फ्लावर आते हैं। तो अगर इसमें हमें अच्छे फ्लावरिंग चाहिए तो इसके भी स्पेंट फ्लावर्स को हम ऐसे जब हमें दिखाई दे तो हम निकालते रहे। इसको देखिए मैं नहीं हटाऊंगी क्योंकि अभी इसमें थोड़े से फूल हैं, जब ये ज़्यादा सूख जाएगा तभी मैं इनको यहाँ से कट करके हटा दूंगी। देखिए कितने सुंदर फ्लावरिंग हुई है इसमें, गुच्छों में फूल आए हुए हैं। वाइट कलर के तो और भी खूबसूरत लग रहे हैं जेरेनियम। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड्स। और आगे देखिए इस कॉर्नर में कैंडी टफ के वाइट फ्लावर्स लगे हुए हैं। ये मैंने अपने कुछ परमानेंट प्लांट्स के बीच में ही मैंने मिक्स एंड मैच करके लगाए हुए हैं, जैसे आप देख रहे हैं ड्रेसिना के साथ ही। और ये यहाँ पे मैंने अपने परमानेंट प्लांट्स में एमरेस लिली के देखिए बल्ब लगाए थे और इनमें अब फूल आने के लिए अब ये रेडी हो गए हैं। मार्च अप्रैल में फ्रेंड्स ये खिलना स्टार्ट हो जाते हैं। और इसमें कुछ डॉग फ्लावर भी साथ में मैंने लगाए हैं। और इधर नेस्टेशियम भी फूल खिले हुए ऑरेंज कलर के। और साथ में देखिए ये वेरीगेटेड लीव्स वाला बोगनवेलिया में कितने सुंदर फूल आए हैं। और ये अलाइसम है वाइट कलर के जो फ्लावर आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ भी फ्रेंड्स मैं आपको इसके नेस्टेशियम के देखिए सीड्स दिखाती हूँ। इसमें ऐसे सीड्स बनने स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर आपको सीड्स कलेक्ट करने हैं, नेक्स्ट ईयर में आपको ये पौधे दोबारा लगाने हैं, तो जब आपके ये सीड्स ड्राई हो जाएं तो इनको यहाँ से आप निकाल के सुखा लें और नेक्स्ट फ्लावरिंग सीजन में विंटर्स में आप इनको इन सीड से ग्रो कर सकते हैं। बहुत इजी है इनको ग्रो करना। और इसके साथ ही ये परमानेंट प्लांट्स भी अच्छे से अब ग्रो कर रहे हैं, इनका भी डोरमेंसी पीरियड अब ख़त्म हो गया है। और यहाँ पर मैंने कुछ डहेलिया के पौधे लगाए हुए हैं और इनमें अब काफ़ी सुंदर फूल खिल रहे हैं। देखिए पिंक और वाइट कलर का कितना सुंदर कॉम्बिनेशन है इसमें। और इधर ये वाइट में येलो में वाइट तो और भी खूबसूरत लग रहा है।
इनमें भी आप स्पेंट फ्लावर्स को अगर हटाते रहेंगे तो हमारा पौधा दोबारा भी फ्लावरिंग करता रहता है डहेलिया का। और इस पॉट में देखो मैंने डहेलिया के साथ वर्बीना और dog flower mix and match करके लगाए हैं और काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। आप भी फ्रेंड्स ऐसे पौधों को मिक्स एंड मैच करके लगा करके देखें, काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने कुछ एक मेरा जो ये आयरन का स्टैंड है इसमें मैंने flowering plants रखे हैं, जिसमें ये पेंजी और ये साथ में देखिए पर्पल कलर का पिटूनिया, कितने सुंदर फ्लावरिंग है इसमें भी। एक इसमें प्लांट लगाया हुआ और कितना अच्छा इसमें फूल खिल रहे हैं। और साथ में ये मेरे कुछ सेकुलेंट्स काफ़ी छोटे हैं ये अभी प्लांट्स। और नेस्टेशियम, साथ में ये वाइट कलर के एलाइसम मैंने चाइनीज़ ऑरेंज के साथ लगाए हुए हैं मिक्स करके। और इस कॉर्नर में देखिए ये कुछ मेरे indoor plants हैं यहाँ पर। और ये वाइट एलाइसम मैंने एस्पेरागस ग्रास के साथ लगाया हुआ है पॉट में। और ये डेंथस में देखिए कितने सुंदर फ्लावरिंग हो रही है, ये शेफलेरा। और यहाँ मैंने अपना एक बुद्धा कॉर्नर बनाया हुआ है फ्रेंड्स, indoor plants को ऐड करके ये एस्पेरागस ग्रास के साथ। और मैंने स्पाइडर प्लांट्स के छोटे छोटे पॉट रख करके इस कॉर्नर को डेकोरेट किया है। और ये एक जैन कॉर्नर मैंने बनाने के लिए ट्राई किया है फ्रेंड्स। और एक ये मैंने टायर प्लांटर भी बनाया था जिसमें मैंने एलाइसम के फ्लावर्स लगाए थे, इसको भी मुझे हैंग करना था लेकिन अभी तक मैं हैंग नहीं कर पाई इसको। और ये देखिए फ्यूशिया, फ्यूशिया के फ्लावर देखो कितने सुंदर लग रहे हैं, छोटे से पौधे पर इतने फूल आए हुए हैं। एक और छोटा है ये पौधा उसका फ्यूशिया का मेरे पास। और साथ में ये और दोबारा से डहेलिया के फूल, काफ़ी अच्छी बर्ड्स आई हुई हैं इनमें। और इस साइड में देखिए मेरे पास ये बिगोनिया है, पिंक फ्लावर आए हुए हैं और वाइट कलर में पिटूनिया। और ये बड़ा सा बैम्बू पाम कितना ही सुंदर लग रहा है। और इस साइड में देखिए मैंने पिटूनिया की कुछ बास्केट्स को हैंग किया हुआ है जो फूलों से भरी हुई है एकदम। इस तरह से अब मैं आपको अपना गार्डन का ये सेंटर पीस दिखाने जा रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए स्टार पिटूनिया पिंक कलर में बहुत खूबसूरत लग रहा है। इस तरह से मैंने ये इसको डेकोरेट करने का ट्राई किया है, जिसमें मैंने ये फर्स्ट लाइन में तो मैंने ये फाइकस के प्लांट्स लगाए हैं जो मेरे परमानेंट प्लांट्स हैं। और आउटर में मैंने ये केल का ऑर्नामेंटल केल का एक लाइन बनाई है राउंड में। उसके बाद मैंने पिटूनिया के ही छोटे पॉट रखे हैं। और थर्ड रो में मैंने वाइट कलर के पिटूनिया के पॉट रखे हैं।
फ्रेंड्स, मैंने ये सोचा था कि मैं एक लाइन में वाइट पिटूनिया लगाऊंगी और एक लाइन में ये रेड कलर के लगाऊंगी तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा, लेकिन मुझे मार्केट से ये मिल नहीं पाए टाइम से, नर्सरी से मैंने ट्राई किया लेने का। नेक्स्ट ईयर मैं ज़रूर ट्राई करूँगी कि पूरे राउंड में एक वाइट कलर का लगाऊं और एक रेड कलर का। और ये देखिए बाई कलर के मैमुलेंस, इनमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और वाइट पिटूनिया तो मेरा फेवरेट है, मुझे सबसे सुंदर लगता है वाइट और रेड कलर पिटूनिया। इस तरह से आप देख रहे हैं पिटूनिया में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। फ्रेंड्स, इस बार मौसम हमारा जो है जनवरी में पूरा जनवरी धूप नहीं आई है और इसलिए हमारी लेट फ्लावरिंग स्टार्ट हुई। और जनवरी में बारिश भी काफ़ी हुई, उससे भी हमारी फ्लावरिंग में काफ़ी लेट हो गया। और उसके बाद अब देखिए आजकल इतनी तेज़ धूप हो गई है कि सभी फ्लावर एकदम से खिल करके अब स्पेंट होने शुरू हो गए हैं और एकदम से हमें इनको लगता है अब शेड में रखना पड़ेगा, कुछ इनको शेड देना पड़ेगा, नहीं तो ये जल्दी ही खिल करके हमारा विंटर गार्डन जो है जल्दी सी इनके फूल सब ख़त्म हो जाएंगे, ऐसा लग रहा है। एकदम से इतनी गर्मी आ गई है। इस तरह से दूर से देखिए इसका व्यू कितना अच्छा लग रहा है। देखिए आप भी मुझे कमेंट करके बताना आपको मेरा ये सेंटर पीस कैसा लगा और इसमें आपके क्या सुझाव हैं, मैं वैसा करने की फिर कोशिश करूँगी। और इस तरह से ये देखिए साइड में एक आयरन स्टैंड में मैंने और छोटे पॉट्स लगाए हुए हैं जिनमें जिनमें अब काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और नीचे ये ट्रे में मैंने कुछ पिटूनिया, कुछ ये पेंजी और ये साइड में देखिए मैंने एक प्लांटर में आइस फ्लावर लगाया, छोटे से प्लांटर में, क्ले प्लांटर है ये, स्नेल प्लांटर। और ये डेजी के फ्लावर, पिटूनिया, यहाँ भी देखिए ये मैंने प्रिमरोज के फूल लगाए हुए हैं। ये भी फ्रेंड्स अब गर्मी में अब धीरे धीरे इनमें भी जो है फ्लावरिंग जो है डल हो रही है, एकदम से इतनी तेज़ धूप हो गई है। तो इस तरह से देखिए स्टैंड में लगे हुए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और इस साइड में देखिए मैंने यहाँ भी केल से एक आउटलाइन बनाई है और ये मेरे कटिंग से लगे हुए कुछ मैरीगोल्ड के में फूल खिल रहे हैं और इनमें मैंने कुछ बड़े पॉट्स में डहेलिया और डॉग फ्लावर लगाए हैं मिक्स करके। और ये देखिए सुंदर सा लिलियम का फ्लावर और ये बेबी पिंक कलर में सुंदर से कैमेलिया के फ्लावर्स कितने ब्यूटीफुल से लग रहे हैं। ये भी काफ़ी दिन तक इसके फूल ऐसे ही खिलते रहते हैं, काफ़ी फ्रेश रहते हैं। बस इसको हमें थोड़ा अब शेड में रखना पड़ेगा। और ये क्ले से बनी हुई देखिए मैंने हैंगिंग, एक बेल वाली हैंगिंग लगाई है जो हवा से काफ़ी सुंदर आवाज़ इसमें आती है जब ये बजती है तो। और ये क्ले के ही फेस मास्क लगाए हुए हैं अपने गार्डन में। इस तरह से देखिए कॉर्नर यहाँ से मेरा विंडो कॉर्नर ऐसा लगता है। और ये मैंने समर सीजन के लिए हैंगिंग बास्केट लगाने के लिए कुछ कटिंग्स लगाई हुई हैं और साथ में ये आइस फ्लावर और ये ranunculus के येलो कलर के फ्लावर, येलो कलर के और वाइट कलर के फ्लावर फ्रेंड्स मेरे फेवरेट कलर हैं ये दोनों ही। ranunculus बल्ब और सीड दोनों से ही अच्छे से ग्रो हो जाता है। और यहाँ पे हमारे बुद्धा जी देखिए सुंदर लग रहे हैं काफ़ी। और भी मैंने यहाँ छोटे छोटे flowering plants लगाए हुए हैं अपने विंडो कॉर्नर में। और साथ में ही देखिए इस साइड में कुछ कैलेंडुला के फूल और ये डॉग फ्लावर और साथ में नेस्टेशियम भी है। और मैंने ये सभी जो flowering plants हैं हमने परमानेंट प्लांट्स के साथ में ही मिक्स करके लगाए हुए हैं। और यहाँ पे सुंदर से डेंथस के फ्लावर्स देखिए, पिंक और वाइट बॉर्डर में कितने प्यारे लग रहे हैं, एकदम आर्टिफिशियल फ्लावर के जैसे लग रहे हैं। और ये कलांचोई देखें आप, पिंक कलर के हाइब्रिड कलांचोई कितने सुंदर हैं। बिगोनिया में भी काफ़ी सुंदर फूल आ रहे हैं। इस तरह से देखिए यहाँ से मेरा गार्डन कुछ इस तरह से लग रहा है इस कॉर्नर से। और ये मैंने एक हैंगिंग प्लांट्स लगाने के लिए सीढ़ी को पेंट करके बनाया है। और यहाँ मेरे कुछ ये साइड में ट्रे में डॉग फ्लावर और पेंजी के फ्लावर अच्छे खिल रहे हैं। तो मैं ये बता रही थी कि ये सीढ़ी को मैंने पेंट करके इसको हम मैंने हैंगिंग प्लांट्स को लगाने का स्टैंड बनाया है। और इस तरह से अपनी हैंगिंग्स को इसमें लगा करके मैंने इसको यूज़ किया है। वैसे तो बाज़ार में भी हमें ये हैंगिंग बास्केट टांगने का भी स्टैंड अच्छे से मिलते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। और मेरे पास ये पुराने क्ले के फ्लावर वास रखे हुए थे, इनको भी मैंने येलो और वाइट पेंट करके अपने गार्डन को डेकोरेट करने के लिए यूज़ किया है। और फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे गार्डन में जो है मैंने येलो और वाइट कलर को ज़्यादा यूज़ किया, ये दोनों ही मेरे फेवरेट कलर है जैसा मैंने पहले बताया है। और ये सुंदर से फूल आप देखिए वाइट और येलो बास्केट में पर्पल कलर के cineraria के फूल लगे हैं। और ये वाइट हैंगिंग पॉट में वर्बीना रेड कलर का कितना सुंदर लग रहा है। और इसके साथ ही देखिए ये लाइट पीच कलर के भी वर्बीना के फ्लावर बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और ये मैंने समर्स के लिए कुछ हैंगिंग बास्केट जो रेडी की थी वो भी मैंने इस स्टैंड में अपनी लगा ली हैं। इस तरह से इस कॉर्नर का भी व्यू देखिए, वाइट पिटूनिया और ये डेजी की ट्रे जो लगी हुई है कितने सुंदर लग रहे हैं नेस्टेशियम के। और यहाँ मेरे कुछ परमानेंट प्लांट्स हैं जो कि मेरे हिबिस्कस के प्लांट्स हैं, इनको मैंने प्रून कर दिया था और अब अब गर्मियों में काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग होगी इनमें, मैं आपको दिखाऊंगी। इस तरह से यहाँ से ये विंडो कॉर्नर का लुक ऐसा आता है। विंडो में मैंने बास्केट भी लगा रखी है दो नेस्टेशियम की, उनमें भी काफ़ी अच्छे फूल खिल रहे हैं। अब समर्स में मैं इस हैंगिंग बास्केट वाले स्टैंड में गर्मियों के कुछ हैंगिंग बास्केट लगाऊंगी, जिसमें मैं मैंने रेडी किए हैं कटिंग से कुछ अपने कुछ टर्टल वाइन, टेंगल हार्ट और वॉन्डरिंग जो कि मैंने हैंगिंग बास्केट कुछ रेडी की हैं। और समर सीजन फ्लावर्स के भी मैंने बीज लगाए हैं, उनका भी मैं अपडेट जल्दी ही वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। और ये देखिए डेंथस के सुंदर से फ्लावर, ये भी काफ़ी दिन चलते हैं, परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होते हैं ये। अगर हम इनको सेव करें तो नेक्स्ट ईयर भी हम इनको कटिंग से लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा मेरे गार्डन का ओवरव्यू, आपको कैसा लगा? चलिए मैं आपको एक बार फिर से जल्दी से पूरा गार्डन एक बार दोबारा दिखा देती हूँ। ये मेरा विंडो कॉर्नर है, यहाँ पे मेरा लैडर स्टैंड रखा हुआ है प्लांट्स का। इस सेरेमिक पॉट में देखिए पिटूनिया कितने खूबसूरत लग रहे हैं। इस तरह से काफ़ी फूल आजकल हमारे गार्डन में खिले हुए हैं, रेड कलर के और वाइट कलर के जेरेनियम। और ये हमारा जैन कॉर्नर और ये हमारी पिटूनिया की बास्केट। यहाँ मैं फ्रेंड्स मैंने और भी बास्केट लगानी थी, लेकिन मैं वो इस बार नहीं लगा पाई हूँ, तो समर्स में मैं ट्राई करूँगी यहाँ और बास्केट मैं अच्छे से लगाऊंगी और और कोशिश करेंगे अपने गार्डन को समर्स में और अच्छा बनाने की और डेवलप करने की। तो देखते हैं अब आगे आने वाले टाइम में हम और क्या-क्या काम करेंगे अपने गार्डन में।
चलिए मैं थोड़ा दूर से आपको अपने गार्डन को दिखाती हूँ। तो इस तरह से यहाँ से हमारा गार्डन कुछ ऐसा नज़र आता है।
ये मैंने जो terracegarden बनाया है, ये मैंने अपने घर के फर्स्ट फ्लोर के टेरेस पे बनाया। ये काफ़ी छोटा एरिया है, तो इस तरह से कम जगह में इन सभी सुंदर से फूलों के पौधों को लगाने की छोटी सी कोशिश आपको कैसी लगी? I hope आपको ये बहुत पसंद आया होगा। जैसा कि आप सब जानते हैं, gardening बहुत ही मेहनत का काम है और लगातार इसमें हमें काम करना होता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ ही मिलते हैं फिर next time. Thank you so much for watching. Bye bye.